हेलो एवरिवान वेलकम तू जस जस वर्ल तो आज फेब्ररी स्टार्ट हो गया है तो आज थोड़ी सी हार्वेस्टिंग थोड़ा सा मेरे गार्डन का ओवर्व्यू सबसे पहले थोड़ी सी मटर की हार्वेस्टिंग मटर देखे एक ही प्लांट पे कितने कितने सारे लगे हैं खूब इसमें अच्छे से मटर और कई पॉड्ज में ये मटर बन भी गए हैं तो ये थोड़े से मैं हार्वेस्ट आज कर लूँगी कुछ और जो हैं उनको बढ़ तो बना इनकी अच्छी बनेगी ही लेकिन अगर आप इनको कच्छे भी खाएंगे तो ये बहुत मीठे हैं इनका टेस्ट क्योंके ये और्गैनिकली उगाए हैं इनमें कोई भी रसाइनिक खाद कैमिकल खाद इसमें नहीं डाली कोई भी पैस्टिसाइड का इस पर सप्रे नहीं हुआ तो इनका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग होता है तो इतने मटर मैंने हार्वेस्ट कर लिए हैं अब ये गोभी हार्वेस्ट कर लेते हैं तो अपनी जुरूरत के हिसाब से इतनी गोभी मैंने हार्वेस्ट कर ली है मैं पहले भी चार बार गोभी की हार्वेस्टिंग कर चुकी हूँ और मैंने आपके साथ शेयर भी किया था तो दो-तिन फूल गोभी के अभी मैंने छोड़ दिये हैं तो ये मैं दो-एक दिन में हार्वेस्ट कर लूँगी इनको भी क्योंकि गोभी को तभी हार्वेस्ट कर लेना चाहिए जब उसका फूल इस तरह से इंटेक्ट हो और अगर आप लेट हो जाएंगे तो वो इस तरह से बिखरने लगेगा और थोड़ा हार्ड हो जाएगा इसके साथ ही मैं ये एक मूली भी हार्वेस्ट कर लेती हूँ और ये हराप्याज जिसकी हार्वेस्टिंग तो बतानी मैं आपको कितनी बार दिखा चुकी हूँ और साथ ही ये भी बता चुकी हूं कि ये मैंने गर्मियों में लगाया था एक साल पहले लग भग एक साल पहले तो एपरिल में मेरे ख्याल से मैंने ये लगाया था और अब फिर से दो महीने बाद एपरिल आने वाला है तो ये चोटे-चोटे प्याज मैंने लगाए थे किचन में से ही और उस पर से मुझे सारा साल ये ग्रीन लीव्ज इस तरह से मिलते रहे हैं ये शलगम लगे हुए हैं बारिश उगारा के बाद अब ये अच्छे बढ़ने लगे हैं इसके पत्ते तो देखते हैं के शलगम बनते हैं अच्छे के नहीं इसमें और इनके बीच में ही ये मैंने टमाटर का लगाया हुआ था पौदा तो ये अच्छे से बढ़ने ही रहा था तो इसलिए मैंने इसके आसपास भी शलगम के बीच लगा दिये थे बैंगन के पौदों पर काफी बैंगन आये थे लेकिन लगातार बारिश होने से और मिट्टी गीली होने से वो लगे लगे ही इस पर फट गए तो ये ठीक है थोड़ा सा इसको तोड़ लेते हैं और इस पर अभी ये देखिए काफी फ्लावरिंग होने के बाद फ्रूटि में से मैंने यहां से मूलिया अब अल्मोस निकाल ली है बस यह एकाद बची है तो यह मूलिया निकालने के बाद अब यह चकंदर के प्लांट्स अच्छे बढ़ने लगे हैं पहले इनकी ग्रोथ ना के बराबर थी क्योंकि इनको धूप नहीं लग रही थी मूलियों के औ आने के बाद बहुत अच्छे से ये भी बढ़ने लगे हैं ये कुछ पॉद्दे इसी पेटी में ये तो अपने आप ही उगाया था और इस पर ये एक टमाटर लगा है इस पर बहुत फ्लावरिंग हुई थी लेकिन बहुत से फ्लावर्स लगातार बारिश की वज़े से मिट लेकिन अभी फिर से बारिश की प्रडिक्शन है एक दो दिन में तो देखते हैं क्या बनता है क्योंकि अभी फिर से मेरे जो प्लावर्स हैं ये टमाटर के इन पर फ्लावरिंग हो रही थी लेकिन अगर फिर से बारिश हुई तो हो सकता है कि ज्यादा मिट्टी गीली रहन अभी बहुत अच्छे से यह बर्ड नहीं रही है यह येलो स्क्वेश के फीमेल फ्लावर्ज यह बर्ड तो रहे हैं लेकिन अभी तक यह खिले नहीं हैं तो यह भी शायद यही वजह है कि धूप इनको नहीं मिले पिछले एक महीने से एक महीने में लगबग 25 दिन के करीब तो या तो बारिश रही या धूप नहीं निकली बस बादल चाहे रहे तो धूप मुश्किल से 4-5 दिन निकली है वो भी किसी दिन 2 घंटे तो एक दो दिन ही है जब पूरे दिन की धूप इनको मिली है इस तरफ जो टमाटर के पौदे लगे हैं इन पर भी फिर से बहुत flowering हुई है तो ये भी देखते हैं कि ये टमाटर में convert होते हैं या बारिश की वज़े से फिर से गिर जाते हैं इस तरव भी टमाटर है और ये भी ये cherry टमाटर के plants हैं इन पर ये टमाटर बने हैं कुछ और अभी इन पर flowering हो रही है यहां भी लगे हुए है ये देखिए ये तो गुछे में आए हुए है ये cherry टमाटर और इस तरह रही है और ये जो है ये अलग वराइटी है टमाटर की तो इसमें तो ये ये तो काफी बड़ा साइज है टमाटर का औरर लेकिन हरानी की बात है कि इस पौदे पर ये जो एक और साथ में टमाटर है इसकी उस तरह से शेप नहीं आई है जैसी कि इस टमाटर की शेप है और ये अलग वराइटी के टमाटर है कुछ टमाटर के पौदे यहां भी लगे हैं सो थोड़ी सी धूप मिलने के बाद ये अब लाल हो होने लगे हैं और ये एक और अलग किसम का टमाटर का पौदा लगा हुआ है तो ये शायद बेल के अकार का है ये गिर रहा है ये देखिए ये वेट की वज़े से तो इसलिए ये जो टमाटर के पौदे हैं इनकी स्टेकिंग बहुत जरूरी होती है इनको सहारा देना ये मेथी भी बहुत अच्छे से हो रही है और ये धनिया है तो इसमें इसकी भी मैं हार्वेस्टिंग आज कर लूँगी थोड़ी सी और ये प्यास बढ़ रहे हैं बहुत अच्छे से इसमें भी धनिया लगाया था तो ये जो आप इसमें होल्स देख रहे हैं तो इसमें ज्यादा बारिश की वज़े से पानी भर गया था तो फिर मैंने एक स्टिक लेकर तो इसमें इस तरह से होल कर दिये तो पानी निकल गया इसमें से और धनिया बच गया नहीं तो ये सारा धनिया खराब हो जाता इसमें भी मटर के कुछ और पौदे लगे हैं इन पर अभी फ्लावरिंग रेया यह देखे शुरू हो गई इस पर भी तो धूर निकलेगी तो फ्लावरिंग इस पर भी होगी और फ्रूट इन टमाटर के पौदे यहां लगे हैं और उस तरफ जो आपने को पीछे नजर आरह हैं वो सब आलू के प्लांट से आलू लगाए हुए हैं सो इन बोरियों में भी मैंने ये मूलियां लगाई हुई हैं कुछ बीज पहले लगाए थे तो वह अब उसमें शायद मूली बनना शुरू हो गई हो और कुछ मैंने बीज बाद में डाले थे तो वह भी जर्मीनेट हो ये और इसा फूल वगी है, उसमें भी परपल वली लगी है, बंध ये चने की भाजी है और इन सीमेंट के गमलों में सरसों और ये पालक लगी हुई है जिनकी मैं एक बार फार्वेस्टिंग ले चुकी हूँ अब दो दिन धूप निकली है तो ये देखिए पुदीना भी अब थोड़ा आगे से बैटर होने लगा है वीडियो लंबा हो रहा है तो आज के लिए इतना ही वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दें और अपने दोस्मित्रों के साथ शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और अगर कुछ भी क्वेरी है या वीडियो में कुछ अच्छा लगा है या नहीं लगा तो कमेंट में अपनी राय जरूर दें